दोस्तों अगर आप देखेंगे तो आरबीआई हर एक पर्टिकुलर देखिएगा डेटा को डिस्क्लोज करता है, उसके बाद आपको उसका बिल्कुल जस्टिफिकेशन निकालना पड़ता है, उस रिपोर्ट का एनालिसिस करना होता है और उसको समझना होता है कि लाइक किस तरीके से वो कैपिटल मार्केट पे रिएक्ट करेगा। हर दिन अगर आप देखेंगे तो हम आपको कोई ना कोई पर्टिकुलर अपडेट बताते रहते हैं जहाँ पे आपको फोकस करना होता है, लेकिन सैटरडे संडे ये ये काम बढ़ जाता है। फ्राइडे सैटरडे संडे ये काम बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि बहुत सारा डेटा रिलीज़ होता है और इसमें सबसे बड़ा डेटा होता है फॉरेक्स का डेटा। फॉरेक्स एक पर्टिकुलर गुल्लक है। गुल्लक को कैसे समझिए कि आपके पास देखिएगा कहीं ना कहीं आप कुछ पैसा फ्लो में रखते हैं, कुछ वर्किंग कैपिटल फ्लो में रखते हैं, लेकिन कुछ ऐसा पैसा ज़रूर होता है जो घर में रिजर्व में रखा जाता है, यानी कि उसको यूटिलाइज तभी करना है जब आप देखिएगा बहुत बड़ी मुसीबत में हो। लेकिन अगर वो रिजर्व कम होने लगता है तो कहीं ना कहीं आपकी सिक्योरिटी जो होती है वो कम होने लगती है। तो इसी तरीके से इकॉनमी की जो पर्टिकुलर हेल्दीनेस है वो फॉरेक्स रिजर्व पे डिपेंड करती है। हालांकि इंडिया के पास पर्याप्त मात्रा में, इनफ क्वांटिटी में फॉरेक्स है, लेकिन अगर हाल फिलहाल के कुछ दो महीने में बात करेंगे तो लगातार इसमें गिरावट आ रही है, which is not at all good, क्योंकि आपको पता है कि अगर फॉरेक्स लगातार गिरता रहता है तो एफ आई आई सेलिंग करने लगते हैं। एफ आई आई सेलिंग करने लगेंगे तो मार्केट पे प्रेशर आएगा, कैपिटल मार्केट पे प्रेशर आएगा। और इसके साथ एक और डेटा आता है, डेटा आता है ट्रेड डेफिसिट का, तो वहाँ पे भी बहुत बड़ा इम्पैक्ट देखने को मिलता है। जो इम्पैक्ट होता है, क्योंकि क्या होता है कि ट्रेड में अगर डेफिसिट आ रहा है, यानी ट्रेड आपके जो एक्सपोर्ट है वो कम है, इंपोर्ट ज़्यादा है, तो आपको क्या होगा, आपके एक्सपोर्ट जो यानी कि एक्सपोर्ट क्या है, कम है, अगर सॉरी देखेंगे एक्सपोर्ट आपकी क्या है, कम है और इंपोर्ट आपकी ज़्यादा है, तो आपको आपकी इनकम कम है, आपका एक्सपेंसेस ज़्यादा है, तो वो जो पर्टिकुलर देखिएगा जो एक्सेस हो गया एक्सपेंडिचर का, वो एक्सेस देखिएगा सेट ऑफ किया जाता है फॉरेक्स से, कैपिटल अकाउंट से। तो आप समझ सकते हैं इससे एफ आई आई देखिएगा निगेटिव हो जाते हैं, तो ये अच्छा नहीं है। तो अगर आप देखेंगे तो Monday के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट है। और फिर से देखिएगा इस पर्टिकुलर वीक में, जैसा कि हमने आपको पहले ही बता दिया था, वीक के स्टार्टिंग में ही बता देता हूँ, क्यों, क्योंकि मुझे पता है कि डॉलर इंडेक्स अगर लगातार अप ट्रेंड में रहता है तो it will create panic to the forex also. तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे लगातार, फिर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे फॉरेक्स में आपको गिरावट देखने को मिल रही है। फॉरेक्स 2.23 बिलियन से गिर चुका है और अब इसकी जो नई पर्टिकुलर रेंज है वो काफ़ी कम हो गई है। हालांकि अगर आप देखेंगे तो एक बहुत अच्छा हाई बना था इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस नवंबर में, और वहाँ से लगातार हमारा फॉरेक्स कम हुआ है due to Russia Ukraine war. तो आप देख सकते हैं the fall in the forex exchange क्यों आया है, can be attributed to fall in the F C A. अब बेसिकली इसी की वजह से आता है, क्यों? चूंकि आपको पता है कि आरबीआई इंटर, इंटरवेंशन कर रहा है किसमें, फॉरेक्स करेंसी मार्केट में, यानी कि सेल कर रहा है वो डॉलर को। तो सेल करेगा तो प्रेशर आएगा, प्रेशर आएगा तो रुपीज़ जो है वो डेप्रिसिएशन में थोड़ा सा कंफर्ट जोन में रहेगा।
तो आपको पता है इन सब चीज़ों में जैसे ही देखिएगा अगर डॉलर इंडेक्स ऊपर हो जाता है तो वो मार्जिन में लॉस दिखाता है जो एफसीए में देखने को मिलता है, which is major component of the overall reserve also. और आप समझ सकते हैं कि इसमें अगर लगातार गिरावट हो रही है तो it's not at all good for the capital market. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अब ये घट के 550 बिलियन के आसपास आ चुका है। इसमें अगर आप नई चीज़ देखेंगे तो एफसीए में देखिएगा मेजर इम्पैक्ट पड़ा है, जिस तरीके से आरबीआई ने बताया। फॉरेन करेंसी जो एसेट है ड्रॉप्ड बाई 2.52 बिलियन, तो आप समझ सकते हैं टोटल फॉल कितना है, उसमें 2.52 कितना बड़ा पार्टिसिपेशन है जिसमें गिरावट देखने को मिल रही है। फिर अगर आप देखेंगे गोल्ड रिजर्व में थोड़ी सी तेज़ी देखने को मिली, विच इज़ गुड, लेकिन गोल्ड एक एज सच इतना बड़ा देखिएगा गोल्ड में अगर इम्पैक्ट देखने को मिलेगा तो कैपिटल मार्केट उस पर रिएक्ट करता है, इक्विटीज़ में पैसा आना ज़्यादा बेटर माना जाता है। फिर अगर आप देखेंगे तो अभी भी यूएस डॉलर इंडेक्स बिल्कुल भी अभी 108 के आसपास नहीं आया है, 108.5 के आसपास नहीं आया, 9 के आसपास नहीं आया है। तो फॉरेक्स अगर लगातार देखिएगा बढ़े रहेंगे, सॉरी डॉलर इंडेक्स अगर लगातार बढ़ा रहेगा तो which is not at all good for the market. तो आप समझ सकते हैं, बिल्कुल फोकस करिएगा। और अगर हमारे फॉरेक्स रिजर्व गिरते रहते हैं तो इसका इम्पैक्ट इंडियन इकॉनमी पे, कंट्री, कंट्री पे और देखिएगा कैपिटल मार्केट पे कैसा बढ़ता है। तो आप देख सकते हैं लगातार डिक्लाइन हो रहा है दो हफ्ते में, विद इन देखिएगा a week the reserve decline by 8 billion, the forex are the lowest at the moment since October 2020। तो आप समझ सकते हैं कि ये फॉरेक्स में जो लगातार गिरावट हो रही है वो एक नए नए लो बना रही है पिछले दो साल एक साल का। अब बेसिकली ये फॉरेक्स में लगातार गिरावट क्यों हो रही है, क्योंकि आरबीआई क्या कर रहा है, इंटरवेन कर रहा है in forex exchange which does not through sales और purchase of dollar in order to curb excessive volatility. Experts say that could be reason as to by why India is seeing depletion of its forex. The country forex reserve was at 553 uh, September 2 within a week. तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे जब आरबीआई इंटरवेंशन करता है तो उसको फॉरेक्स की ज़रूरत पड़ती है, तो ये चीज़ यहाँ पे देखने को मिल रही है। साथ ही साथ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ जो है वो है ट्रेड डेफिसिट। अगर आप देखेंगे India trade deficit has been a record level, record level and the current account deficit is on the track to hit a decadal high of 3.5%। तो आप समझ सकते हैं करंट अकाउंट में जो घाटा है वो बढ़ता चला जा रहा है और वो 10 सालों के हाई पे पहुंच चुका है। अगर आप देखेंगे तो ये कहीं से भी मार्केट के लिए अच्छी अपडेट नहीं है। हालांकि इंडिया की जीडीपी काफ़ी अच्छी ग्रो कर रही है, बट इतना बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन जब इकॉनमी में आता है, अचानक से ग्लोबल पैनिक्स आ जाते हैं, तो उस सिचुएशन में अपने आप को होल्ड करना भी बहुत बड़ी बात होती है। तो इक्विटी मार्केट पे टाइम टू टाइम पे कॉशियस रहिए, ऊपर के लेवल पे जब जाता है नीचे के लेवल पे बाय ऑन डिप्स कर सकते हैं आप। फर्दर जो भी अपडेट आएगा जो मैं प्रोवाइड करूंगा, Monday को प्रेशर देखने को मिल सकता है according to this news. Video अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.